हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI की PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों 11 तारीख है आज और अभी हमारे सामने बहुत सारे एग्जाम्स हैं जिसमें दिल्ली पुलिस बिल्कुल जस्ट सामने है। यूपी पुलिस कांस्टेबल कभी भी आपके सामने आ सकती है और यूपी पुलिस एसआई भी एक बड़ा एग्जाम है। तो हम इन सारे एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं और केवल और केवल 10 मिनट में, कितने में? केवल और केवल 10 मिनट में आपके पास टॉप मोस्ट जो current affairs हैं डेली के वो मैं पहुंचा रहा हूं। कोई भाई मुझे आज बोल रहा था कि सर पढ़ाना है तो आपको रोज़ पढ़ाना चाहिए, तो मैं बता देता हूँ भाई साहब, देखो मैं जो क्लास करता हूँ वो सोमवार से लेकर शनिवार तक करता हूँ। एक दिन मेरे को और भी चीज़ों के लिए चाहिए होता है क्योंकि भाई फ़िलहाल मैं भी अकेला पढ़ा रहा हूँ, तो आपको थोड़ा सा इसके लिए अंडरस्टैंड चीज़ें करनी पड़ेंगी। बट ऐसा नहीं है कि संडे में होने वाले इंपॉर्टेंट इवेंट्स आप तक ना पहुँचे, वो सोमवार से लेकर शनिवार तक सातों दिन की चीज़ें उसमें कवर अप हो जाती हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आ, बाकी और भी चीज़ें हम लोग शुरू करने वाले हैं जिसमें आपकी हिंदी की क्लास शुरू होने वाली है और आपको मूल विधि कराएंगे यूट्यूब पे ही, है ना। फिलहाल मूल विधि क्लास चलेगी। एप्लीकेशन पे इनके कोर्सेज भी हमने लॉन्च कर रखे हैं, मात्र सौ रुपये में आप कोर्स ले सकते हैं हिंदी साहित्य का, हिंदी व्याकरण का, और मूल विधि और संविधान का जो कोर्स है वो बहुत ज़बरदस्त कोर्स है, वो आपको मात्र दो सौ रुपये में वहाँ पे मिल जाएगा, कोई इशू उसमें नहीं है। और ये केवल एक औपचारिकता है, ये इनका मूल्य नहीं है कोर्सेज का। ए वन कोर्सेज हैं जिससे हम चीज़ों को और तकनीकी रूप से अच्छा कर सकें, उस लिए ये सब चीज़ें हैं। बाकी ये यूट्यूब पे भी चलेंगी चीज़ें और ये हम ऐप पे भी कराएंगे। बट ऐप पे चीज़ें क्या होंगी कि वहाँ पे और चीज़ें सघनता से होंगी और सघनता से होने के साथ साथ वहाँ पे आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह, लाइव सेशन वगैरह वो देखने के लिए मिल जाएंगे। तो बिना देरी किए हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं। ये देखिए पहला क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, स्ट्रीट ट्वेंटी, है ना। स्ट्रीट का मतलब गली होता है और बीस है ना। तो स्ट्रीट ट्वेंटी क्या है, एक बाल क्रिकेट विश्व कप है ना, कि बच्चों का एक आ, क्रिकेट का वर्ल्ड कप है, वह किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो ये चेन्नई में आपका आयोजित किया जा रहा है। कहाँ पे? चेन्नई में। इसके बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं हम लोग, ठीक है। स्ट्रीट ट्वेंटी विशेष रूप से स्ट्रीट चिल्ड्रन, स्ट्रीट चिल्ड्रन जो है ना, गली में जो खेलने वाले बच्चे होते हैं, उनके लिए पहली बार वर्ल्ड कप आयोजित किया जा रहा है, जिसमें यूके, ब्राज़ील, हंगरी आदि पंद्रह देशों के स्ट्रीट बच, के बच्चे भारत में आईसीसी विश्व क्रिकेट विश्व कप क्रिकेट से पहले होने वाले टूर्नामेंट में भाग लेंगे, ठीक है। यह टूर्नामेंट 22 सितंबर से 1 अक्टूबर तक आयोजित किया जाएगा। विश्व कप में आठ भारतीय टीमें भाग लेंगी, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, है ना। अगला क्वेश्चन है हमारा जी मारीमुथु, है ना। जी मारीमुथु, इनके बारे में देखते हैं ये किस फिल्म उद्योग से थे।
तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास यहाँ पर, जी मारीमुथु जिनका निधन हो गया है वह किस फिल्म उद्योग से संबंधित है? तो ये तमिल फिल्म उद्योग से संबंधित है। इनके बारे में कुछ जानकारी हम रख लेते हैं। देखो ये एक्टर भी थे और डायरेक्टर भी थे जी मारीमुथु। इनका 50 वर्ष की आयु में चेन्नई में निधन हो गया है। एक अभिनेता के रूप में उन्हें टीवी श्रृंखला एथी एथीर नीचल के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता था, ठीक है, और इनको सेतुपति के नाम से भी जाना जाता था, तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। अगला है हमारा question, US news and world reports के अनुसार, US news and world report world report है ना, ये इस तरह से के अनुसार किस देश ने दुनिया के सर्वश्रेष्ठ देश होने का खिताब जीता है? तो नो डाउट स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड इसके बारे में है कि नवीनतम US news and world report की वार्षिक सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग के अनुसार इसमें स्विट्जरलैंड ने एक बार फिर से दुनिया के सर्वश्रेष्ठ देश होने का खिताब जीता है। यह स्विट्जरलैंड के लगातार दूसरे वर्ष शिखर पर रहने और कुल मिलाकर छठी बार सूची में नंबर वन देश बनने का प्रतीक है। रैंकिंग स्विट्जरलैंड की सर्वोच्चता की पुष्टि करती है। इसके बाद कनाडा दूसरे नंबर पर और स्विट्जरलैंड तीसरे स्थान पर इसमें आपका आता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, है ना, चवालीसवीं आर्म रेसलिंग, है ना, आर्म रेसलिंग क्या होती है? वो पंजा भिड़ाने वाली, जैसे पंजा भिड़ाते हैं ना ऐसे। तो आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में बाएं और दाएं हाथ वर्ग में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो आभास राणा, भारत के जो आभास राणा है उसने आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। इसके बारे में देख लेते हैं कि कजाकिस्तान के अल्माटी में आयोजित हुई थी। ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है कि चवालीसवीं विश्व आर्म रेसलिंग और पच्चीसवीं पैरा आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में, जो कहाँ पे हुई है? कजाकिस्तान के अल्माटी में। 2023 में भारतीय दल ने 11 पदक उसमें जीते हैं। कितने? 11 पदक जीते हैं, जिसमें तीन गोल्ड हैं, छह सिल्वर हैं और दो ब्रॉन्ज हैं। आभास राणा ने बाएं और दाएं हाथ वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है और पैरा आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में हर्ष खोड़ियार ने रजत रजत पदक और श्रीमंत झा ने कांस्य पदक जीता है। इन सब का नाम आप लोग याद रखें। अगला प्रश्न है स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, है ना, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण में सबसे स्वच्छ हवा के लिए किस शहर को शीर्ष स्थान मिला है? तो इसमें नो डाउट कौन सा है जो सबसे स्वच्छ शहर है उसी की सबसे स्वच्छ वायु होगी। तो कौन सा है? इंदौर है। तो स्वच्छ हवा के मामले में इंदौर, उसके बाद अमरावती, उसके बाद परवाणु भारत में सर्वोच्च स्थान पर है, जबकि मदुरई, जम्मू और कोहिमा सबसे निचले स्थान पर है। ये बात आपको यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व फिजियोथेरेपी दिवस सितंबर माह के किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व फिजियोथेरेपी दिवस 8 सितंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसके बारे में कुछ चीज़ देख लेते हैं। स्वास्थ्य देखभाल में फिजियोथेरेपी की महत्वपूर्ण भूमिका को पहचानने के लिए 8 सितंबर को फिजियोथेरेपी दिवस मनाया जाता है। फिजियोथेरेपी एक स्वास्थ्य देखभाल पेशा है।
जो शारीरिक कार्य, गतिशीलता और कल्याण को अनुकूलित करने पर केंद्रित है। आपको पता है फिजियोथेरेपी क्या होती है? आपको पता है कि फिजियोथेरेपी क्या चीज़ होती है? फिजियोथेरेपी होती है कि एक्सरसाइज होती है, आपकी हड्डी टूट गई है, कुछ दर्द हो गया, मसल में समस्या हो गई है, तो उस चीज़ को संभालने के लिए, उस चीज़ को ठीक करने के लिए फिजियोथेरेपी यूज़ की जाती है, ठीक है। और आठ प्रतिवर्ष आठ सितंबर को फिजियोथेरेपी दिवस मनाया जाता है। ये उन्नीस सौ छियानवे से आपका मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज तेज 2000 रन बनाने के वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो पाकिस्तान के बाबर आजम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। इनके बारे में कुछ चीज़ें देख लेते हैं। पाकिस्तान के बल्लेबाज Babar Azam one day international cricket में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। इससे पहले रिकॉर्ड भारतीय स्टार विराट कोहली के नाम था। विराट कोहली ने 36 पारियों में मुकाम हासिल किया था, ठीक है, ओके। बाकी आप चीज़ देख सकते हैं। इनका जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम और ऐप दोनों में आपको मिल जाएगा। अगला है, ये हमने अभी कुछ दिन पहले भी ये न्यूज़ में था, एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 2023, जो कहाँ पे हो रहा है? जो आपका मिस्र में हो रहा है। कहाँ पे? मिस्र में हो रहा है। और इसमें भारतीय वायुसेना, जो भारतीय वायुसेना है, है ना, एयरफोर्स है, इंडियन एयरफोर्स है, तो, तो हो सकता है भारतीय एयरफोर्स हो जाए, है ना, तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंडियन एयरफोर्स, भारतीय वायुसेना, ये चीज़ें हो जाए कि मेज़बानी कौन सा देश कर रहा है, तो कौन कर रहा है? मिस्र कर रहा है। आपको ध्यान रखना है ये एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 2023 की मेज़बानी मिस्र कर रहा है। यह बहुराष्ट्रीय त्रिसेवा सैन्य अभ्यास में भारत सहित चौंतीस देश, देशों की जो सेनाएं हैं वह भाग इसमें ले रही है, ठीक है। चलिए और आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, किस राज्य के सलेम जिले के साबूदाने को हाल ही में जीआईटी टैग दिया गया है? तो साबूदाना होता है, साबूदाने खीर वगैरह होती है, सब चीज़ें होती हैं। तो किस राज्य के, तो तमिलनाडु राज्य का सेलम जिला है, उसके साबूदाने को जीआई टैग इसमें दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा देश यूरोपीय संघ के क्षितिज विज्ञान अनुसंधान कार्यक्रम में पुनः शामिल हो गया है? तो इसमें है आपका यूनाइटेड किंगडम, क्योंकि यूनाइटेड किंगडम की ही लड़ाई चल रही थी किसके साथ? यूरोपियन यूनियन के साथ। तो ये रहे आपके दस प्रश्न यहाँ पर, और बाकी आप कुछ और एडिशनल चीज़ें हैं वो यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी अच्छी बात के साथ हम मिलते हैं अगली वीडियो में। आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला में, हूँ राम भारद्वाज, जय हिंद।